इस्लामुलेकूम आज हम बनाने वाले हैं फ्रेंच टोस्ट यह ब्रेक्फस्ट में बनने वाली रेसिपी है जो के बहुती जटपट सी जल्दी से बनने वाली और टेस्टी रेसिपी है जिसके लिए मैंने तीन अंडे ले लिये है इसमें हम वनीला एसंस गर देंगे 1 पाउडर शुगर एट करेंगे और इन सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है जो शुगर के लम्स वगेरा इसमें नहीं होने चाहिए तो अच्छी तरह से इसको मिक्स कर ले और बहुती टेस्टी बनकर ये रेडी हो जाते हैं फ्रेंच टोस्ट बच्चों को और बडों को स तो ये देखे इसको बैटर हमारा बनकर रेडी हो चुका है फ्रेंच टोस्ट का अब हम बनाने के लिए चलते हैं एक पैन ले लेंगे उसमें थोड़ा ओईल और बटर एट करेंगे आप चाहें तो सिर्फ बटर में भी बना सकते हैं अब ब्रेट को हमें डीप करना है इस अच्छी तरीकी से तक ये सोक कर ले बैटर को देखे इस तरीकी से अच्छे से डीप कर ले और फिर इसको पैन में दाल दे फ्राइ करने के लिए अब इसको मीडियम फ्लेम पर फ्राइ करना है अच्छा से इस पर कलर आजाए तो फिर इसकी साइट को हम टर्न कर देंगे तो देखे एक साइट से पक चुका है अब दूसरी साइट पर इसको टर्न कर देना है और दूसरी साइट से भी हम इसी तरह से इसको पका लेंगे तो देखें फ्रेंच टोस हमारे सारे फ्राइ होकर रेडिया, तो थोड़ा हनी दालना है, हनी दालने से बहुत ही जादा टेस्टी लगता है यह और हनी दालने के बाद हम इस पर बटर दालने वाले हैं जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा, तो अगर वीवर्स आप झाल झाल